हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल online education में। मैं Astt. prof. Parveen Thakur आज जिस विषय को लेकर आप लोगों के बीच उपस्थित हूँ वो है B.Ed Entrance test 2019 code number 8752। तो 2019 में हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी द्वारा जो B.Ed Entrance test करवाया गया था उसका सॉल्व पेपर मैं आप लोगों के बीच प्रस्तुत कर रहा हूँ। एचपीयू जो है B.Ed Entrance test 2019, यह दो घंटे का पेपर था। मैक्सिमम मार्क्स जो है इसको इसमें 150 नंबर थे। तो जब भी आप पेपर को अटेम्प्ट करें तो इन इंस्ट्रक्शन का ध्यान आप जो है ज़रूर रखें। तो चलिए देखते हैं जो जो प्रश्न जो है इसमें पूछे गए थे। तो जो पहला प्रश्न पूछा गया था वो पूछा गया था इसमें हिमाचल प्रदेश की स्थापना कब की गई। तो जो जब हिमाचल प्रदेश स्थापित किया गया था 25 जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को जो है पूर्ण राज्य का दर्जा इसको मिल गया था, तो उसी दिन इसकी स्थापना मानी जाती है। तो जो है 25 जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर, इसका आंसर जो है एक का आंसर जो है ए रहेगा। दो नंबर प्रश्न पूछा था हिमाचल प्रदेश का राज्य पक्षी कौन सा है। तो हिमाचल प्रदेश का जो राज्य पक्षी है वो है जुजुराना। जो जुजुराना है यह हिमाचल प्रदेश का राज्य पक्षी है। तो दो का आंसर जो है बी रहेगा। तीन नंबर प्रश्न पूछा गया था कांगड़ा का प्राचीन नाम कौन सा था। तो कांगड़ा का जो प्राचीन नाम है, कांगड़ा को त्रिगर्त नाम से जाना जाता है। तो कांगड़ा का प्राचीन नाम त्रिगर्त था। तीन का आंसर जो है ये ए रहेगा। चार नंबर प्रश्न पूछा गया था कि मंडी टाउन स्थापित किया गया था। तो जो मंडी टाउन स्थापित किया गया था यह किया गया था अजवर सेन द्वारा। तो यहाँ पर जो है कोई भी आंसर सही नहीं होगा, जो है इसका आंसर डी रहेगा। मंडी टाउन जो है अजवर सेन द्वारा स्थापित किया गया था, अजवर सेन ने यह स्थापित किया था। तो यहाँ पर जो है चार का आंसर डी रहेगा, इनमें से कोई भी नहीं। पाँच नंबर प्रश्न पूछा था रास बिहारी बोस 1913 में कहाँ ठहरे थे। तो जो रास बिहारी बोस जी है यह 1913 में कांगड़ा में ठहरे थे। पाँच का आंसर जो है बी रहेगा। छः नंबर प्रश्न पूछा गया था राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्था है। तो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ जो टेक्नोलॉजी है वो हिमाचल में जो है हमीरपुर में है। तो छः का आंसर जो है सी रहेगा, हमीरपुर में। सात नंबर प्रश्न पूछा गया था किस जिले को हिमाचल प्रदेश का मशरूम जिला घोषित किया गया है। तो जिस जिले को हिमाचल का मशरूम जिला घोषित किया गया है वो है जिला सोलन। तो सात का आंसर जो है बी रहेगा, जिला सोलन। आठ नंबर प्रश्न पूछा गया था हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा शहर कौन सा है। तो शिमला जो है हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा शहर है। आठ का आंसर जो है ए रहेगा, शिमला। नौ नंबर प्रश्न पूछा था हिमाचल प्रदेश में पहले आम चुनाव कब हुए। तो हिमाचल प्रदेश में जो पहले आम चुनाव होते हैं वो होते हैं 1952 में। तो यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन दिए गए हैं, 1951 और 1952। मैं आपको बताना चाहूँगा जो आम चुनाव हुए थे वैसे ये 1951 से आरंभ होते हैं, लेकिन सबसे अधिक जो है राज्यों में जब चुनाव हुए थे वो थे 1950।
टू। तो इसलिए जो है 1952 इसको आमतौर पर जो है मैक्सिमम जो है चीज़ों में माना जाता है। तो जो 9552 है यह जो है सही आंसर है। तो आंसर इसका जो है ए रहेगा 1952। टेन नंबर प्रश्न पूछा था पठानकोट से मंडी तक का नेशनल हाईवे नंबर क्या है? तो ये है नेशनल हाईवे नंबर ट्वेंटी। तो दस का आंसर जो है बी रहेगा। ग्यारह नंबर प्रश्न पूछा गया था मनाली में जो हडिम्बा मंदिर का निर्माण जो है किसने किया था? मनाली में हडिम्बा मंदिर का निर्माण तो ये किया था आर वी सिंह ने, जो है आर बहादुर सिंह ने जो है इसका निर्माण किया था। ग्यारह का आंसर जो है ए रहेगा। बारह नंबर प्रश्न पूछा गया था कि पोंग बांध जो है किस जिले में है? तो जो पोंग डैम है यह कांगड़ा जिले में स्थित है। बारह का आंसर जो है ए है, पोंग बांध कांगड़ा जिले में स्थित है। तेरह नंबर प्रश्न पूछा था हाईएस्ट रेन अकर्स इन, सबसे ज़्यादा वर्षा हिमाचल में कहाँ होती है? तो हिमाचल में सबसे ज़्यादा वर्षा जो है धर्मशाला में होती है। तो तेरह का आंसर जो है बी रहेगा। चौदह नंबर प्रश्न पूछा गया था प्राचीन हिमाचल पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो जो प्राचीन हिमाचल पुस्तक है यहाँ पर जितने जो जो विद्वान दिए हैं, रचनाकार दिए, इनमें से कोई भी नहीं है। चौदह का आंसर डी रहेगा। पंद्रह नंबर प्रश्न पूछा गया था हिमाचल प्रदेश का राज्य दिवस जो है है तो हिमाचल प्रदेश जो राज्य दिवस के रूप में मनाता है जो है वो है पंद्रह अप्रैल। पंद्रह अप्रैल को जो है हिमाचल राज्य दिवस के रूप में मनाता है। तो इस प्रश्न को स्क्रैप किया गया था मोस्ट प्रोबेबली, क्योंकि ये चारों के चारों ऑप्शन सही नहीं है। तो पंद्रह का जो है आंसर जो है। सोलह नंबर प्रश्न पूछा था सैटेलाइट जो है लॉन्चिंग स्टेशन स्थित है। तो भारत का जो सैटेलाइट लॉन्चिंग स्टेशन है वो श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश में स्थित है। सोलह का आंसर ए रहेगा। सत्रह नंबर प्रश्न पूछा गया था हाँ सेकुलर शब्द कितनी बार हमारे संविधान में आता है? तो जो सेकुलर शब्द हमारे संविधान में एक बार ही आता है और बयालीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा इसको ऐड किया गया था नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में। अगला प्रश्न था अठारह नंबर प्रश्न पूछा था जो ऑनियर्थियोलॉजी है, ऑर्निथोलॉजी जो है किससे संबंधित है? जो पक्षियों का अध्ययन है उसको जो है ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है। अठारह का आंसर जो है बी रहेगा। उन्नीस नंबर प्रश्न पूछा गया था रंगास्वामी कप किससे संबंधित है? जो रंगास्वामी कप संबंधित है यह है हॉकी से संबंधित, तो इसका आंसर उन्नीस का आंसर डी रहेगा। बीस नंबर प्रश्न पूछा गया था कि जो भारतीय संविधान को माना जाता है, तो भारतीय संविधान जो है संघीय रूप और एकात्मक भावना वाला जो है संविधान है, federal in form and unitary in spirit. तो बीस का आंसर जो है डी रहेगा। ट्वेंटी वन नंबर प्रश्न का आंसर रहेगा राज्यसभा का अध्यक्ष कौन होता है? तो राज्यसभा का अध्यक्ष भारत के उपराष्ट्रपति होते हैं, तो इसका आंसर जो है बी रहेगा।
बाईस नंबर प्रश्न पूछा गया था, गुरु गोपी कृष्ण भारतीय नृत्य के किस रूप के लिए लोकप्रिय है? ये जो है गुरु गोपी कृष्ण जो है कथक नृत्य के लिए लोकप्रिय है, तो बाईस का आंसर सी रहेगा। तेईस नंबर प्रश्न पूछा गया था, किस क्षेत्र में बीसी रॉय अवार्ड दिया जाता है? तो जो बीसी रॉय अवार्ड दिया जाता है यह दिया जाता है चिकित्सा के क्षेत्र में। तेईस का आंसर जो है सी रहेगा, मेडिसिन। चौबीस नंबर प्रश्न पूछा गया था, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है उसकी नियुक्ति भारत का राष्ट्रपति करता है। चौबीस का आंसर ए रहेगा, भारत का राष्ट्रपति। पच्चीस नंबर प्रश्न पूछा गया था, जो है पीएमबीजेपी का जो है पूर्ण रूप क्या है? तो इनमें से कोई भी जो है पीएमबीजेपी का पूर्ण रूप नहीं है। पच्चीस का आंसर जो है डी रहेगा। छब्बीस नंबर प्रश्न पूछा था कि इनमें से जो है रबी की क्रॉप कौन सी है, निम्न में से कौन सी रबी की फसल नहीं है? तो सरसों जो है यह रबी की फसल नहीं है। छब्बीस का आंसर भी रहेगा। सत्ताईस नंबर प्रश्न पूछा था, नोबेल पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो जो रविंद्रनाथ टैगोर जी है यह नोबेल पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय थे। सत्ताईस का आंसर डी रहेगा। अट्ठाईस नंबर प्रश्न पूछा था, भारत की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कौन है? तो जो बुल्लर झील है यह भारत की जो है सबसे फ्रेश वाटर जो है लेक है, तो अट्ठाईस का आंसर सी रहेगा, बुल्लर झील। उनतीस नंबर प्रश्न पूछा गया था, संघाई महोत्सव मनाया जाता है, जो जो संघाई सगाई जो महोत्सव है यह मणिपुर में मनाया जाता है, तो उनतीस का आंसर जो है बी रहेगा। तीस नंबर प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी विटामिन सी की कमी से संबंधित है? तो विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है, तो इसका आंसर बी रहेगा, स्कर्वी स्कर्वी। और जो अगला प्रश्न पूछा था थर्टी वन, ये पूछा था कि अहोरात्र शब्द का संधि विच्छेद बताना था। तो जो अहोरात्र का संधि विच्छेद होता है वो होता है अहन जमा रात्रि, तो थर्टी फर्स्ट का आंसर जो है सी रहेगा, अहन जमा रात्रि। थर्टी टू प्रश्न पूछा था, पावन में कौन सी संधि है? तो जो पावन में संधि है, पावन में संधि है अयादि संधि। बत्तीस का आंसर बी रहेगा। तैंतीस नंबर प्रश्न पूछा गया था, वृद्धि संधि का उदाहरण नहीं है, तो जो अभ्यागत है यह वृद्धि संधि का उदाहरण नहीं है। तैंतीस का आंसर ए रहेगा। चौंतीस नंबर प्रश्न पूछा गया था, निम्न में से कौन सा शब्द जो है उपसर्ग रहित है? तो जो शब्द उपसर्ग रहित है वो है उद्गम। चौंतीस का आंसर डी रहेगा। पैंतीस नंबर प्रश्न पूछा गया था, सौभाग्य का जो है तद्भव शब्द क्या है? तो जो सौभाग्य का तद्भव शब्द है वो है सुहाग। थर्टी फाइव का आंसर जो है सी रहेगा, सुहाग। थर्टी सिक्स नंबर प्रश्न पूछा था, गंगा जल, गंगा जल में जो है गंगा जल में कौन सा समास है? तो गंगा जल में जो समास है वो है तत्पुरुष समास। छत्तीस का आंसर ए रहेगा, तत्पुरुष समास। सैंतीस नंबर प्रश्न पूछा गया था, दाता शब्द का स्त्रीलिंग क्या होता है? तो जो दाता शब्द का स्त्रीलिंग होता है वो होता है दात्री। थर्टी सेवन का आंसर सी रहेगा, दात्री। थर्टी एट नंबर प्रश्न पूछा गया था, साधु शब्द का वचन जो है होता है, तो जो साधु का बहुवचन होता है वो साधु ही रहता है, तो थर्टी एट का आंसर सी रहेगा, साधु।
थर्टी नाइन नंबर प्रश्न पूछा गया था, वाक्य में क्रिया अकर्मक कौन सा है? तो जो वाक्य में क्रिया अकर्मक है वो है राम खाता है। उनतालीस का आंसर ए रहेगा, राम खाता है। चालीस नंबर प्रश्न पूछा था, अनुराग का सही विलोम क्या है? तो अनुराग का जो सही उल्टा होता है वो विलोम होता है, वो होता है विराग। तो चालीस का आंसर सी रहेगा। फोर्टी वन नंबर प्रश्न पूछा था, अमृत का पर्यायवाची नहीं है। तो जो अमृत का जो पर्यायवाची नहीं होता है वो यहाँ पर जो है अमृत का पर्यायवाची यहाँ पर बी आएगा, ए नहीं आएगा। अमृत का पर्यायवाची जो है अमित्र नहीं होता है, बाकी जो है अमृत के पर्यायवाची ये जो है होते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया था बयालीस नंबर, जलद और जल्दी का सही युग्म अर्थ होगा। तो जलद जो है बादल और समुद्र जो है जलद और जल्दी का सही युग्म होगा। बालीस बयालीस का आंसर ए रहेगा। तरतालीस नंबर प्रश्न पूछा गया था, महात्मा में कौन सा समास है? तो जो महात्मा में समास है वो है कर्मधारय समास। तरतालीस का आंसर डी रहेगा, महात्मा में कर्मधारय समास है। फोर्टी फोर नंबर प्रश्न पूछा था, जो सब कुछ जानता हो उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं सर्वज्ञ। तो फोर्टी फोर का आंसर डी रहेगा, सर्वज्ञ जो सब कुछ जानता हो। फोर्टी फाइव नंबर प्रश्न पूछा था, निम्न में से भाववाचक संज्ञा है। तो जो बचपन है यह भाववाचक संज्ञा है। तो फोर्टी फाइव का आंसर सी रहेगा, बचपन। ये जो है आगे गद्यांश पूछे गए थे। गद्यांश तो आपको हर बार जो है नहीं पूछे जाते हैं, तो इनको देखने की ज़रूरत नहीं है। गद्यांश में अंधकार शब्द का प्रयोग किस ओर संकेत करता है? ये पाप की ओर जो है लिख, ये गद्यांश से प्रश्न पूछे गए थे। अगला जो प्रश्न पूछा गया है इसमें अंधकार नीचे दिए जो है गद्यांश से संबंधित प्रश्न पूछे गए थे। तो इंग्लिश में जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो था find out the correct spelled word. तो जो करेक्ट स्पेल्ड वर्ड वो रिकमेंडेशन है, रिकमेंडेशन जो है ऐसे लिखा जाता है R E C O M M M E N D A T I O N, recommendation. Fifty one का आंसर ए रहेगा। फिफ्टी टू जो है लिखा था find out the correct spelled word, तो इसमें जो गारंटी है सी, ये जो है करेक्ट जो है स्पेल्ड वर्ड है। फिफ्टी टू का सी रहेगा आंसर। फिफ्टी थ्री नंबर प्रश्न पूछा गया था select the correct plural form of diary. तो जो plural form of diary diary का होता है डायरीज, तो इसका आंसर ए रहेगा। फिफ्टी थ्री का आंसर ए रहेगा। फिफ्टी फोर नंबर प्रश्न पूछा था he has great affection dash dash me, तो इसका आएगा he has great affection with me. Fifty four का आंसर ए आएगा, he has great affection with me. Fifty five number प्रश्न पूछा गया था an axe to grind, an axe to grind का अर्थ क्या होता है? To have a selfish motive. An axe to grind का अर्थ होता है to have a selfish motive. Fifty five का आंसर डी रहेगा। फिफ्टी सिक्स नंबर प्रश्न पूछा गया था वन वर्ड जो है one who is liked by all, ये मैं श्योर नहीं हूँ, तो अगर आप इसका आंसर जानते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं। इसका मोस्ट प्रोबेबली जो है पॉपुलर होगा। फिफ्टी सेवन नंबर जो प्रश्न पूछा गया था वो पूछा गया था find out the word nearest meaning to given जो है साइन वर्ड, तो ये भी मैं श्योर नहीं हूँ।
फिफ्टी एट नंबर प्रश्न पूछा था फाइंड आउट द एंटोनियम, जो अपोजिट जो है इंटरिम का होता है वो होता है फिनिश्ड। इंटरिम का जो एंटोनियम वर्ड होता है वो होता है फिनिश्ड। फिफ्टी एट का आंसर जो है डी रहेगा। फिफ्टी नाइन नंबर जो प्रश्न पूछा गया था वो पूछा गया था फिफ्टी नाइन और सिक्सटी में फॉलोइंग क्वेश्चन इज हैज़ अंडरलाइंड जो है इम्प्रूव रिप्लेसिंग करना था इसमें। तो प्रश्न पूछा था fifty nine the principal asked why you are late, तो इसमें आना था the principal asked why are you late, direct जो है सिंपल ये आना था, तो इसमें ए सही रहेगा, फिफ्टी नाइन का ए जो है सही रहेगा। सिक्सटी नंबर प्रश्न पूछा था I congratulated him for his success in the examination, तो इसमें कोई इंप्रूवमेंट नहीं होगी, ये सारा का सारा सेंटेंस जो है सही है। सिक्सटी का आंसर जो है डी रहेगा, नो इंप्रूवमेंट। सिक्सटी वन प्रश्न पूछा था all student stood up as the teacher dash dash the classroom, तो all student stood up as the teacher entered enter the class. Sixty one का आंसर जो है ए रहेगा। सिक्सटी टू नंबर प्रश्न uh, पूछा गया था sixty three number change the voice of the given sentence they will demolish the entire block, तो इसका जो पैसिव वॉइस बनेगा वो बनेगा the entire block will be demolished, तो सिक्सटी थ्री का आंसर जो है डी रहेगा, the entire block will be demolished. Sixty four number प्रश्न जो है सिक्सटी फोर से जो है अल्टरनेटिव क्वेश्चन जो है देने थे आपने पैराग्राफ के बेस पर, तो इसमें पूछा गया था Ram said to me I am going to Jaipur. Sixty nine प्रश्न पूछा था Ram said to me I am going to Jaipur, इसका अर्थ आए इसका आंसर आना था Ram told me that he was going to Jaipur, तो सिक्सटी नाइन का आंसर जो है ए रहना था इसमें। सेवेंटी नंबर प्रश्न पूछा गया था कि choose the alternative he was carrying a heavy load, तो ये जो है सिंपल जो है सेंटेंस है, he was carrying a heavy load. Seventy number प्रश्न पूछा गया था, सेवेंटी वन ये पूछा गया था if Reena says Anjali's father Raman is my only son of Ramanand my father in law then Pihu who is Anjali's father, तो इसमें जो है ये आना था आंसर पोती। यदि रीना कहती है कि अंजलि के पिता रमन मेरे जो है ससुर रमानंद के इकलौते बेटे हैं, तो पीहू अंजलि की बहन है, तो इसका रमानंद से क्या संबंध है, तो इसका आंसर आएगा पोती जो है वो है। और ये इक्वेशन पूछी गई थी U K N O P S T U, इसके बाद क्या आना था, तो इसके बाद जो है एक्स वाई जेड आना था, तो सेवेंटी टू का आंसर जो है बी आना था, एक्स वाई जेड। अगला प्रश्न पूछा था कि चौबीस घंटे की अवधि में घड़ी के दोनों हाथ कितनी बार विपरीत दिशाओं में अंकित होते हैं, तो वो होते हैं दस बार। सेवेंटी थ्री का आंसर जो है ए रहेगा, टेन टाइम्स। सेवेंटी फोर नंबर प्रश्न पूछा था एक निश्चित कोड में लाइट को के जे एफ आई एस लिखा जाता है, तो अगर प्लग कोड को कैसे लिखा जाएगा, तो प्लग को लिखा जाएगा O M T H G की तरह। सेवेंटी फोर का ए रहेगा। सेवेंटी फाइव नंबर प्रश्न पूछा था यदि इग्नोरेंस जो है एजुकेशन से है तो डिजीज़ किससे संबंधित होगा, तो डिजीज़ जो है दवा से संबंधित होगा। सेवेंटी फाइव का जो है सी आंसर रहेगा। सेवेंटी सिक्स नंबर प्रश्न पूछा गया था, ये एक इक्वेशन पूछी गई थी समीकरण को बदलने के लिए, तो इसका आंसर जो है बी आना था, प्लस माइनस प्लस जो है इसमें आंसर आना था सेवेंटी सिक्स का। सेवेंटी सेवन नंबर जो प्रश्न पूछा था पूछा था find out the odd one out, तो जो ऑड वन आउट है यहाँ पर ईयर जो है मोस्ट प्रोबेबली है, सेवेंटी सेवन का ए होना चाहिए। सेवेंटी एट नंबर प्रश्न था, यदि ए का अर्थ जो है प्लस कॉमा बी का अर्थ माइनस सी का अर्थ कॉमा जो है तो प्लस डी का जो है क्या आंसर होगा, तो इसका आंसर जो है सिक्सटी थ्री आएगा, सेवेंटी एट का जो है ए रहेगा। सेवेंटी नाइन नंबर जो प्रश्न पूछा था, एक शहर में चालीस प्रतिशत वयस्क निरक्षर है जबकि एटी फाइव बच्चे साक्षर है, यदि बच्चों को वयस्कों के अनुपात में जो है किया जाए तो जनसंख्या कितना प्रतिशत साक्षर है, तो इसका आंसर आएगा पच्चीस। एटी नंबर प्रश्न पूछा गया था, ये जो है इक्वेशन आप लोगों से पूछी गई थी एटी नंबर प्रश्न में। एटी वन में जो है ये आपने मीनिंगफुल सीक्वेंस में जो है बतानी थी पावर्टी और पॉपुलेशन के संबंधित में। अगला प्रश्न पूछा था, कोमल पच्चीस प्रतिशत की छूट पर सामान खरीदती है, लागत मूल्य से ऊपर कितने प्रतिशत पर उसे वास्तविक जो है मूल्य से पच्चीस प्रतिशत का लाभ कमाने के लिए इसे बेचना चाहिए, तो इसका आंसर था सी फोर्टी जो इससे जो उसे बेचना चाहिए। अगला प्रश्न पूछा गया था कि a man speed within the current 15 kilometre hour and speed of the current is 2.5 kilometre, the main speed against the current is, तो इसका आंसर जो है टेन किलोमीटर पर आवर आएगा, 83 का सी आएगा। 84 नंबर जो है प्रश्न पूछा गया था ये। 85 जो है ये भी एक जो है आपसे रीजनिंग वाला पार्ट जो है प्रश्न पूछा गया था। अगला प्रश्न पूछा गया था, 8 नवंबर 2018 को सप्ताह का कौन सा दिन था, तो ये जो है शनिवार आएगा 8 नवंबर 2018 को। एटी सेवन नंबर प्रश्न जो है ये पूछा था कि Umesh taller than Satish, Suresh is smaller than Naresh in the length but taller than Umesh, who is the tallest upon them, ये प्रश्न पूछा गया था। नाइन्टी नंबर प्रश्न पूछा था, इसका आंसर जो है उमेश सतीश से लंबा है, सुरेश लंबाई में नीरज की अपेक्षा छोटा है किंतु उमेश से उनमें सबसे लंबा कौन है, तो सबसे लंबा जो है कौन सा होगा, सुरेश उनमें से लंबा जो है होगा। अगला प्रश्न जो है ये पूछा गया था, डी ई एफ जो है D E F two, D E F F two, इसमें जो है खालिस्तान में क्या आना था, तो इसमें आना था D two E A three F जो है एटी एट का आंसर ये आना था। एटी नाइन नंबर प्रश्न ये पूछा था, एक कोड भाषा में जो है थ्री फाइव सेवन नाइन जो है फोर एट सेवन लिखा जाता है, फोर एट को कोड के लिए खोजे तो इसका कोड आना था डबल फाइव नाइन वन फोर। अगला प्रश्न जो पूछा गया था नाइन्टी नंबर प्रश्न पूछा गया था कि जो है एक सौ अट्ठाईस चौंसठ बत्तीस के बाद जो है क्या आना था, तो इसमें जो है सोलह आना था। ये जो है इधर को चल रहा है इस साइड को सोलह बत्तीस चौंसठ एक सौ अट्ठाईस जो है आना था। इसका आंसर जो है नब्बे का जो है ये आंसर रहना था डी। नाइन्टी वन नंबर प्रश्न पूछा गया था कि जो है ten plus two plus three वर्ष की शिक्षा ढांचा किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? तो ये किया गया था शिक्षा आयोग 1962 द्वारा। जो ten plus two plus three का जो शिक्षा ढांचा है ये जो है शिक्षा आयोग 1964 द्वारा जो है प्रस्तावित किया गया था, प्रपोज्ड किया गया था। 92 पूछा गया था कि केंद्रीय सूचना आयोग की स्थापना कब की गई? तो when was the Central Information Commission was established, तो ये एस्टेब्लिश किया था गया था 12 अक्टूबर 2005। तो बानवे का आंसर जो है बी रहेगा। 93 नंबर प्रश्न पूछा गया था राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का मुख्यालय कहाँ है? तो दिल्ली में जो है राष्ट्रीय मानवाधिकार नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन का मुख्यालय स्थित है। 94 नंबर प्रश्न पूछा गया था कि जो नेशनल नॉलेज कमीशन की अध्यक्षता की गई थी, तो नेशनल जो नॉलेज कमीशन था इसकी अध्यक्षता जो है सैम पित्रोदा द्वारा की गई थी, सैम पित्रोदा। 94 का आंसर जो है सी रहना था, सैम पित्रोदा। 95 नंबर 90 जो है 4 यही पूछा है national knowledge commission is headed by, तो ये की गई थी सैम पित्रोदा के द्वारा जो है इसकी जो है अध्यक्षता की गई थी। 95 नंबर प्रश्न पूछा था निम्नलिखित में से किस आयोग ने पहले प्राथमिक शिक्षा का विकेंद्रीकरण किया था? तो हंटर कमिश्नर ने, हंटर कमीशन ने सबसे पहले प्राथमिक शिक्षा का विकेंद्रीकरण किया था। इसका आंसर ये रहना था। अगला प्रश्न पूछा था विश्वविद्यालय जो अनुदान आयोग है इसके पहले अध्यक्ष कौन थे? तो इसके जो पहले जो अध्यक्ष थे वो थे प्रोफेसर एस एस भटनागर, जो है इसके पहले अध्यक्ष थे प्रोफेसर एस एस भटनागर। अगला प्रश्न था भारत में पहला जो मुक्त विश्वविद्यालय है किस वर्ष स्थापित किया गया था? यह किया गया था 1982 में, और जो विद्यालय स्थापित किया था वो था बी आर अंबेडकर जो है महाविद्यालय जो है मुक्त विद्यालय स्थापित किया गया था। 98 नंबर प्रश्न पूछा था कि निष्पक्ष और स्वतंत्र चुनाव का क्या अर्थ है? तो जिस चुनाव में ट्रांसपेरेंसी हो, पारदर्शिता हो, करप्शन नहीं हो। 98 का आंसर ए रहेगा, पारदर्शिता। 99 नंबर प्रश्न पूछा था क्लास स्टैंड्स फॉर, तो जो क्लास स्टैंड्स फॉर है वो है computer literacy and studies in schools. 99 का जो है सी आंसर रहेगा। 100 नंबर प्रश्न का आंसर रहेगा 100 नंबर, निम्नलिखित में से किस आयोग ने नैतिक मूल्यों के एक भाग के रूप में जो है मौन ध्यान का सुझाव दिया है? तो जो विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग है उसने जो है साइलेंट मेडिटेशन जो है एज ए पार्ट का जो है सुझाव दिया है। इस सॉस का जो है बी रहेगा। 101 नंबर प्रश्न पूछा था बेसिक शिक्षा अथवा नई तालीम का दूसरा नाम क्या है? तो जो बेसिक शिक्षा अथवा नई तालीम का दूसरा नाम है वो है वर्धा शिक्षा योजना। 101 का सी आंसर रहेगा, वर्धा शिक्षा योजना। 102 नंबर प्रश्न पूछा था हर एक को एक सीख दो का नारा किसने दिया था? तो ये दिया था ईच वन टीच वन का नारा दिया था डॉक्टर एस राधा कृष्णन जी ने। 102 का आंसर ए रहेगा। 103 नंबर प्रश्न पूछा था कि किस वर्ष जो है अनुदान सहायता प्रणाली आरंभ की गई, ग्रांट इन एड सिस्टम जो है ये शुरू किया गया था 1852 में। 103 का आंसर बी रहेगा। 104 नंबर प्रश्न पूछा था 1937 में सामान्य शिक्षा पर अपनी रिपोर्ट किसने प्रस्तुत की थी? तो ये प्रस्तुत की थी वुड ने।
जो है सामान्य शिक्षा पर अपनी रिपोर्ट। तो इसका आंसर आएगा बी, वुड। एक सौ अठतीस नंबर प्रश्न पूछा था, मुदलियर आयोग निम्न में से किससे संबंधित था? तो जो मुदलियर आयोग है वो माध्यमिक शिक्षा से संबंधित था, इसका आंसर बी रहना था। एक सौ छः नंबर प्रश्न था, किस आयोग ने विश्वविद्यालय पाठ्यक्रम में विज्ञान और प्रौद्योगिकी को शामिल करने की सिफारिश की थी? तो ये थी मुदलियर आयोग ने विज्ञान और प्रौद्योगिकी को शामिल करने की सिफारिश की थी। अगला प्रश्न था 107 नंबर, शिक्षा में बौद्धिक उद्देश्य पर जोर दिया था। तो जो इंटेलेक्चुअल एम पर बल दिया था वो ग्रीक की एजुकेशन थी और खासकर एथेंस की एजुकेशन जो है विजडम पर और जो है इस पर इंटेलेक्चुअल इस पर बल देती थी। 108 नंबर प्रश्न था, ब्रह्मा समाज के संस्थापक कौन थे? तो राजा राम मोहन राय जो है ब्रह्मा समाज के संस्थापक थे। 109 नंबर प्रश्न पूछा था, महिला जो है जो महिला शिक्षा पर भारत सरकार महिला शिक्षा पर भारत सरकार द्वारा स्वतंत्रता के बाद गठित पहली समिति कौन सी थी? तो ये थी डॉक्टर दुर्गाबाई देशमुख समिति। तो जो डॉक्टर दुर्गाबाई देशमुख समिति थी यह महिला शिक्षा पर जो है पहली गठित स्वतंत्र भारत की समिति थी। अनुच्छेद 45 के अंतर्गत भारतीय संविधान में राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांत जो है प्रदान करता है। तो ये प्रदान करता है निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को। 45 का आंसर बी रहेगा। फोर्टी वन इलेवन का प्रश्न, किसी छात्र के प्रदर्शन का मूल्यांकन करने का सबसे अच्छा समय कब माना जाता है? तो किसी छात्र का जो है मूल्यांकन का सबसे अच्छा समय जो है अनुदेशात्मक प्रक्रिया के दौरान माना जाता है, through out the instructional processes. 111 का आंसर जो है डी रहेगा। 112 नंबर प्रश्न पूछा गया था कि एक कक्षा में पाठ्य पुस्तक का क्या उपयोग है, what is the use of text book in a class. तो ये विचारों और अवधारणाओं को समझने के लिए, टू एक्सप्लेन आइडिया और कॉन्सेप्ट के लिए बुक का होना बहुत ज़रूरी है। वन ट्वेल्व थर्टीन पूछा गया था, किस शैक्षिक मनोवैज्ञानिक इस तथ्य पर मानना था कि सभी बच्चों में जो है सीखने की क्षमता होती है, और which educational psychologist believe that fact all children have potential to learn. तो ये कहा था फ्रेडरिक फ्रोबेल ने। 113 का आंसर जो है ए रहेगा। 114 नंबर प्रश्न पूछा गया था, अच्छी शिक्षा के लिए विद्यालय, एक अच्छी शिक्षा के लिए विद्यालय के लिए आवश्यक है। तो good learning is must for the school to have, एक अच्छा पुस्तकालय जो है स्कूल के पास होना चाहिए, गुड लाइब्रेरी। 114 का बी रहेगा आंसर। 115 था, एक शिक्षक के कार्य का क्रम होता है। तो एक शिक्षक के कार्य का जो क्रम होता है वो होता है ए और बी दोनों, जो है बालक को निर्देश करना, प्रगति और मूल्यांकन के साथ सहायता करना, गृह कार्य की जांच करना और मार्गदर्शन जो है उसको जो है कार्य को आगे सौंपना। एक सौ सोलह नंबर प्रश्न था, एक शिक्षक के रूप में यदि आप शिक्षण में सुधार लाना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे? तो आप क्या करेंगे, विद्यार्थियों की स्वयं की गलतियों को सही करेंगे, विद्यार्थियों की जो गलतियां हैं उनको सही करेंगे।
एक सौ सत्रह नंबर प्रश्न था, कक्षा में अनुशासन को प्रभावी ढंग से बनाए रखे जा सकता है, कैसे रखा जा सकता है? एक सौ सतारह का आंसर बी है, विद्यार्थियों को उनकी आवश्यकता और रुचि के अनुसार यदि कार्यक्रम जो है पाठ्यक्रम प्रदान किया जाए तो जो है कक्षा में जो है प्रभावी ढंग बनाए रखा जा सकता है। अगला प्रश्न था, शिक्षण प्रथम महत्वपूर्ण कदम, the first important, important step of teaching is. तो जो फर्स्ट इंपॉर्टेंट स्टेप है टीचिंग का वो है छात्रों की पृष्ठभूमि को जानना, knowing the background of student. जब आप जो है स्टूडेंट्स के बैकग्राउंड को जानेंगे तभी आप अच्छा एक जो है लेसन प्लान बना पाएंगे। एक सौ उन्नीस नंबर प्रश्न था, जो छात्र कक्षा में प्रश्न पूछते हैं उनका क्या करना चाहिए? उनको पूछताछ जारी रखने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, should be encouraged to continue questioning. एक सौ उन्नीस का आंसर जो है डी रहेगा। एक सौ बीस नंबर प्रश्न पूछा था, which can be described as ideal teaching technique. तो बोथ बी और सी, जो बी और सी है ये जो है आइडियल टीचिंग टेक्निक है, by using props manipulative help student to understand abstract contact, group discussion जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक सौ बीस का बी और सी आएगा। एक सौ इक्कीस नंबर प्रश्न था, निम्न में से कौन सा कारक जो है शिक्षक की सफलता या बने रहने में महत्वपूर्ण है? तो वो है जो उनकी कम्युनिकेशन एबिलिटी है टीचर की, वो जो है उसकी सफलता है, कम्युनिकेशन एबिलिटीज़। अगला प्रश्न पूछा गया था एक सौ बाईस number, if a group of student enter your room abuse you behave violently with you at that time how would you control your emotion. तो इसका आंसर आएगा B, first you will try to pacify their emotions and then ask politely about their behaviour. तो एक सौ बाईस का आंसर बी रहेगा। एक सौ तेईस नंबर प्रश्न पूछा था जो है इसका आंसर जो है बी आना है। शिक्षक को मित्र, दार्शनिक और मार्गदर्श मार्गदर्शक वाक्यांश द्वारा महिमा दी गई है क्योंकि वह छात्रों के लिए मानवता के उच्च मूल्यों को प्रसारित करता है। ये भी हो सकता है, he is the great reformer of the society. अगला प्रश्न था एक सौ चौबीस, a teacher major contribution toward the maximum self realization of the student is affected through. तो जो sensitivity to students needs and goals and purposes है वो जो है मेजर कंट्रीब्यूशन होता है toward the maximum self realization of student. अगला प्रश्न जो पूछा गया था वो पूछा गया था, यदि छात्रों को यह समझ नहीं आता कि कक्षा में शिक्षक द्वारा क्या पढ़ाया गया है तो शिक्षक महसूस करेंगे, वह जो है अलग तरीके से समझाएगा यदि छात्र को सही समझ नहीं आ रहा है। तो बी सही आंसर रहेगा। एक सौ पच्चीस नंबर प्रश्न, यदि छात्रों को यह समझ नहीं आता है कि कक्षा में शिक्षक द्वारा क्या पढ़ाया जा रहा है तो क्या महसूस करेंगे, तो अलग तरीके से उसको जो है समझाना चाहिए कि जो है वो कैसे पढ़ाएगा। एक सौ छब्बीस नंबर प्रश्न था, कुछ छात्र पढ़ाई में कमज़ोर है तो उनके प्रति जो है आपकी क्या अभिवृत्ति होगी, तो उनके प्रति जो है उदार जो है अभिवृत्ति होनी चाहिए और पता करना चाहिए कि वो क्यों नहीं जो है पढ़ रहे हैं।
एक शिक्षक विद्यार्थी के प्रश्न का उत्तर देने में समर्थ नहीं है तो क्या करना चाहिए? तो कहना चाहिए और परामर्श के बाद जो है जवाब देगा। यदि आपको नहीं आता है तो वो आप परामर्श करें, आप देखें, कंसल्टर करें और उसके बाद जो है आंसर उसको दें। अगला प्रश्न था, एक शिक्षक अपने विद्यार्थियों का ध्यान आकर्षित करने में समर्थ नहीं है तो वह अपनी शिक्षण विधि का मूल्यांकन वह सुधार करे। यदि एक टीचर जो है not able to draw attention of his students है। अगला प्रश्न है एक सौ उनतीस नंबर, कक्षा में व्याख्यान देते समय शोर होता है तो एक शिक्षक को चाहिए वो keep quiet for a while and then go on. एक सौ उनतीस का आंसर ए, थोड़ी देर के लिए शांत रहें और फिर आगे बढ़े। एक सौ तीस नंबर प्रश्न पूछा था कि एक सफल शिक्षक वह है जो दयालु और अनुशासित होता है। अगला जो प्रश्न पूछा गया है वो पूछा गया है one thirty one, one thirty one पूछा है शिक्षकों, शिक्षकों को शैक्षिक दर्शन का अध्ययन करना चाहिए क्योंकि इसका आंसर सी है, दर्शन सभी विषयों की रीढ़ की हड्डी है, इसलिए शिक्षकों को शैक्षिक दर्शन का अध्ययन करना चाहिए। वन थर्टी टू प्रश्न नंबर था इसमें निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता शिक्षक को कम से कम संबंधित है? जो ये है कॉलेज प्रबंधन की ओर से सम्मान, यह कम से कम संबंधित है। एक सौ तैंतीस नंबर था, निम्नलिखित में से कौन सा कथन एक शिक्षक के अनुकूल नहीं है कि शिक्षक है? तो शिक्षक अपने आप को नई स्थिति में ढालने में संकोच जो है करता है, यह अनुकूल नहीं है, बल्कि शिक्षक ऐसा करता है। अगला प्रश्न है वन थर्टी फोर, एक अच्छा शिक्षक कौन हो सकता है? तो जो हमेशा अपने छात्रों को बताता है कि वे अपने प्रश्नों के उत्तर कहाँ से प्राप्त कर सकते हैं, वो एक अच्छा शिक्षक होता है। वन थर्टी फोर का आंसर जो है डी रहेगा। वन थर्टी फाइव नंबर प्रश्न पूछा था कि एक शिक्षक अपने शिष्य के साथ घनिष्ठता स्थापित कर सकता है यदि वह एक गाइड की भूमिका निभाते हुए उनकी मदद जो है इच्छा के साथ करता है, तभी एक शिक्षक जो है अपनी शिष्य के साथ घनिष्ठता स्थापित कर सकता है। अगला प्रश्न जो पूछा गया था वो पूछा गया था कि यदि आपकी कक्षा में अधिकांश छात्र कमज़ोर है तो आपको क्या करना चाहिए? तो कमज़ोर विद्यार्थियों के लिए कुछ अतिरिक्त मार्गदर्शन के साथ शिक्षण की नीति या गति भी धीमी करनी चाहिए। Keep your teaching slow along with some extra guidance. One thirty six का आंसर ये रहेगा। वन थर्टी सेवन, शिक्षण की गुणवत्ता जो है परिलक्षित होती है, the quality of teaching reflected, जब जो है छात्रों द्वारा पूछे गए सवालों की गुणवत्ता से, by the quality of the question asked by the student. अगला प्रश्न था कि एक शिक्षक विद्यार्थी को संगठित व्यक्तित्व का विकास करने के लिए क्या-क्या कर सकता है? तो ये जो है सारे के सारे इसमें आएंगे। विद्यालय की जीवन शैली जो है नियोजित होनी चाहिए कि बच्चे खुद को पूरी तरह से अभिव्यक्त कर सके, आत्मसम्मान का निर्णय करने में मदद की जानी चाहिए उनकी, ये जो है सारे के सारे इसमें रहेंगे। वन थर्टी नाइन प्रश्न जो है पूछा गया था, which one of the following can be termed as important task in teaching among the students. तो इसमें भी ऑल ऑफ the above आएगा, making assignment and checking worksheet, making monthly reports and maintaining records, directing students and developing experiment, ये सारे के सारे इसमें आएंगे।
अगर आपका स्वयं का बेटा अपनी जो आपकी कक्षा में है, आप अपने बेटे की तुलना में अपने छात्रों के साथ कैसा व्यवहार करेंगे? तो अपने जो है बेटे की तरह आप जो है बाकी जो है छात्रों से भी व्यवहार करेंगे। अगला प्रश्न पूछा है कि verbal guidance is least effective in teaching skills, क्योंकि वर्बल गाइडेंस से आप स्किल्स को नहीं पढ़ा सकते हैं। 142 प्रश्न पूछा था, a serious minded teacher as a rule, तो इसका आंसर आएगा डी, अलाउज टू जो है इसका आंसर क्या आएगा, अलाउज टू जो है allows to mistakes to be committed and explain how maintains mistakes. अगला प्रश्न आएगा, आपका एक विद्यार्थी किताब खरीदने के लिए गरीब है, आप उसकी कैसे सहायता करेंगे? तो आप पुस्तकालय से किताब उपलब्ध करवाओगे। अगला प्रश्न पूछा गया था इसमें जो है 144, यदि किसी शिक्षक को उत्तर पुस्तिकाओं के मूल्यांकन में अपनी विश्वसनीयता विश्वसनीयता स्थापित करनी है तो उसे होना पड़ेगा, वो स्ट्रिक्ट होना पड़ेगा, वो लीनिएंट नहीं हो सकता है। 144 का ए। 145 नंबर प्रश्न पूछा था, मुख्य धारा से जुड़ा है, तो जो करियर है, जो शिक्षा है, करियर शिक्षा है, ये मुख्य धारा से स्ट्रीमिंग से जुड़ा हुआ है। 145 स्कूल कॉलेज में शिक्षा की गुणवत्ता को मापा जा सकता है, तो ये उपरोक्त से छात्रों की उपलब्धियों से जो है जनशक्ति, शिक्षक और प्रमुख उपलब्धता और अवसर अवसरचनात्मक सुविधाओं से, तो डी आंसर रहेगा इसका। अगला प्रश्न पूछा था, एक मानसिक रूप में मंद छात्र आपके व्याख्यान में भाग लेता और बहरे गूंगे की तरह तरीके से बैठता, आप क्या करोगे? आप अपने व्याख्यान को बहुत सरल बनाएं और उसके लिए कुछ अतिरिक्त समय भी दें, तो इसका आंसर डी रहेगा। अगला प्रश्न जो पूछा था, निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षक का गुणवत्ता नहीं है? तो उसके पास और सहानुभूति की भावनाएं होनी चाहिए, यह जो है गुणवत्ता नहीं है। अगला प्रश्न पूछा गया था कि आप अपने शिष्य को अपने शहर के बाहर एक स्मारक की यात्रा के लिए ला रहे हैं, एक पिता अपने जो है बच्चे को इसके लिए भेजने से हिचकिचाते हैं, आप क्या करोगे? आप जो है शैक्षिक और सांस्कृतिक यात्रा जैसे महत्व को समझाकर अपने बच्चे को भेजने के लिए उन्हें समझाने की कोशिश करेंगे। अगला प्रश्न पूछा गया था, यदि कोई छात्र लंबे समय तक कक्षाओं से अनुपस्थित रहता है तो आप क्या करेंगी? तो ए और बी, आप उसकी समस्याओं को हल करने का मदद करने की कोशिश करेंगे। दूसरा, आप उसकी अनुपस्थिति का कारण जानने का प्रयास करेंगे। जो है ये इसका आंसर रहेगा सी। तो ये था बीएड जो है एंट्रेंस एग्ज़ाम 2019। होप आपको अच्छा लगा होगा। Thank you.